मैंने आर्टिकल पढ़ा था, अब आप बताओगे कितनी सच्चाई है इसमें, अबाउट स्लम डॉग, कि एक्चुअली में आपको कोई और रोल मिलने वाला था, जो शायद dev patel का रोल था वो आपको मिलने वाला था, आप लॉक हो गए थे या ऐसा कुछ था, और फिर ऐसा हुआ कि कैरेक्टर की एज को कम कर दिया गया। अब इस बात पे कितनी सच्चाई है पता नहीं।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं था कि मैं लॉक हो गया था।
हाँ। हम्म।
ये था कि पहले जो जिस रोल, जो मेन रोल था उसके ऑडिशंस जो हो रहे थे उसकी उम्र थोड़ी बड़ी थी, कुछ पाँच आठ साल, पाँच छः साल शायद उसकी उम्र बड़ी थी।
हम्म। हम्म, बड़ी थी।
तो जब उस एज ग्रुप में ऑडिशंस हो रहे थे तब हमने भी ऑडिशन दिए थे। बाद में वो कम हो गई और फिर उसमें ये हुआ कि क्योंकि जो उनकी कास्टिंग डायरेक्टर थी लवलीन, लवलीन टंडन, उन्होंने फिर दोबारा उन्होंने कॉल किया कि भाई ये ऐसा एक चीज़ है आप करोगे। और तब तो मतलब लिटरली कुछ भी नहीं किया था। तो उस समय तो ऐसा होता था कि यार सेट पे पहुंच जाते हैं, सेट पे चलते हैं ना,
हम्म। हम्म।
हाँ।
सेट पे। मतलब मेरा, मेरा पर्सनली ये चीज़ें बहुत होता था कि यार करते हैं, कि ये करते हैं, चलते हैं, एक्सपोजर, एक्सपीरियंस, क्योंकि इस समय सिर्फ एक्सपीरियंस ही चाहिए। इस वजह से, इसी तरह से, इसी आई थिंक रीज़न से मैं अपने घर से निकलता था।
हम्म।
तो स्लम डॉग भी उसी वजह से किया उस ज़माने में जब वो बन रही थी, तो एक बहुत ही छोटी क्रॉसओवर फिल्म की तरह थी वो। slumdog millionaire तो बाद में बनी।
कि जिस इंसान की पहली फिल्म ऑस्कर जीत लेती है, क्योंकि आप slumdog millionaire में थे, उसके बाद भी आपने काम किया, आपको प्रसिद्धि मिलती है mirzapur से, तो अंजुम से शरद बनने के सफ़र की जो तपिश है, उसकी जो ताप है, ये 12 साल का सफ़र कैसा था अंजुम, उस पर बताओ यार कुछ आप।
जो मेजर एक आपके हमारे जैसे कोई भी इंसान हो जिसका कोई जो एकदम ज़ीरो से क्या माइनस से शुरू करते हैं,
हम्म, हम्म, हम्म।
राइट।
तो ये तो जाहिर सी बात है कि चैलेंजेस, रिजेक्शन तो आपका मतलब एवरी डे,
कितना रिजेक्ट हुए आप, कितने ऑडिशंस पर रिजेक्ट हुए आप?
मुझे याद भी नहीं। और ऑडिशन तो छोड़िए, मतलब जो रोज़मर्रा के जो होते हैं नॉट फिट, वो तो मैं अब काउंट ही नहीं करता था एक समय के बाद।
हम्म।
मतलब वो वैसी चीज़ है कि ये फिल्म अगर आपकी आ गई या ये चीज़ हो गया तो अब आप, ये ब्रेक है आपका।
हम्म। हम्म।
और बड़े स्टार के साथ, नाम नहीं लूँगा मैं, कि आपकी एक बड़ी फिल्म है और एक बड़े स्टार के साथ एक जो मात्र नया एक्टर लॉक हुआ है वो आप हैं।
हम्म। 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 अच्छा, ऐसे पिच करते थे आप, ओके।
नहीं, ये, ये कंफर्म्ड है।
ओके, अच्छा, कंफर्म हो जाते थे आप,
ये हुआ।
हाँ, हो गए,
ओके ठीक है।
हाँ।
फिर वो फिल्म नहीं बनी किसी वजह से। मैं तो
कभी ऐसा हुआ लॉक होने के बाद आपको फिल्म से हटा दिया गया हो?
नहीं, ऐसा तो नहीं हुआ कि लॉक होने के बाद हटा दिया गया हो।
मतलब फिल्म ही बनी ही नहीं।
हाँ, वो बनी नहीं।
ओके।
और मतलब मैं रिजेक्शन इन चीज़ों को कहता हूँ। अ, मैं पहले असिस्टेंट डायरेक्टर हुआ करता था।
हम्म, आनंद एल राय के साथ आप थे।
हाँ जी, तो उनके बाद इनफैक्ट उन्हीं को मैंने पहली बार कहा भी था कि मैं एक्टिंग करना चाहता हूँ, तो ऐसे देखे मुझे अच्छा।
हम्म।
तो खैर वहाँ से फिर मैं निकला, मैंने कुछ कुछ वर्कशॉप्स की और वर्कशॉप करने के बाद मैं एक प्ले में पहुँचा, एक प्ले किया मैंने।
हम्म। हम्म।
वो मतलब हम उसमें एक प्ले में कर रहे थे, वो एक बहुत बड़ा दिल्ली का प्रोडक्शन था और यहाँ पे हो रहा था एक्टर्स के साथ, और हमें एक छोटा सा रोल मिला।
हम्म।
हमने कहा हम तो मतलब कल ही पैदा हुए हैं और ये वो, तो हम तो देख रहे थे इतने सारे एक्टर्स, उसमें एक यंग और बढ़िया मेन रोल कर रहे थे अमित सियाल।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
अच्छा, वो।
ओ अमित सियाल, अच्छा।
तो वहाँ पे वो, वो हुआ, वो अनुभव अच्छा रहा।
हम्म।
लेकिन उस ज़माने में मुझे ये हुआ कि वो वर्कशॉप करके निकले और फिर हमारे जैसे दोस्त होते थे कि भैया अब अगला पड़ाव क्या करना चाहिए, तो लोगों ने बोला कि एक काम करो फोलियो करवाओ और मारिए चक्कर ऑडिशन और ये और वो।
हम्म। हम्म हम्म।
तो हम गए टेलीविज़न के कुछ ऑडिशंस वगैरह दिए और एक आदमी कुछ में अच्छे किसी में हो भी गया।
हम्म हम्म। हम्म।
तो पूछा कि अच्छा ठीक है आपका ये हो गया, अभी मतलब चार दिन पहले दिए ये शुरू किए हैं और हफ्ते दस दिन में हो गया कि भाई इस रोल इस शो में आपको ये ये तो बताइए।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा मैंने कहा नहीं। बोले क्या? मैंने कहा नहीं मैं अभी,
अच्छा, आप सेलेक्ट हो गए तो फिर आप बोल रहे हो कि नहीं करना है।
हाँ कि नहीं मैं अभी नहीं करना चाहता। क्यों लेकिन आप तो तो अब मैं उसको सोचता हूँ तो मुझे लगता है ये क्या था या था, मेरे मुंह से अकस्मात ये निकला कि मैं अभी तैयार नहीं हूँ।
अच्छा। हम्म। Okay.
तो उन्होंने कहा कि ये, मतलब उनका था कि ये क्या मतलब हुआ ये कि तैयार नहीं हो टाइप, मुझे भी नहीं पता उसका क्या मतलब था। मेरे दिमाग में उस समय ये चल रही थी बात है कि यार अब अगर मैं ये सोचता हूँ, और मैं कुछ लोगों को देख चुका था, चाहे मैंने एक एक प्ले किया या वर्कशॉप में, मुझे ये समझ में आया कि यार अगर आपको ये काम करना है तो आपको ये आना चाहिए।
Thank you for watching this full clip, और मैं आपसे वादा करता हूं कि इसका फुल podcast भी देख के आपको काफ़ी मजा आने वाला है। Link in the description.